ये अच्छे से गाढ़ा हो गया है, इसने घी भी छोड़ दिया है, ये देखिए। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं नारियल के बूरे और सूजी का हलवा। इसके लिए मैंने लिया है 1 cup nariyal ka Bura, 3/4 cup चीनी, आधा कप सूजी, 1/4 cup घी, थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स और साथ में इलायची ली है 4, उसको मैंने बारीक पीस लिया है। और हम पानी लेंगे सूजी का 5 गुना। साथ ही Ingredients की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए चलते हैं कढ़ाई की तरफ और शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। हलवा बनाने के लिए कढ़ाई में सबसे पहले हम सूजी डालेंगे। सूजी को लो फ्लेम पे गोल्डन होने तक हम भुनेंगे। सूजी भुन गई है। इसे भुनने में लगभग 4-5 मिनट का समय लगा है। बस ध्यान रखना होगा, इसको लगातार हमें चलाते रहना है। अब इसमें डालेंगे घी। इसको इसी तरह लगातार चलाते हुए मिक्स करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें नारियल का बूरा डालेंगे। इसको भी लगातार चलाते हुए कुछ देर के लिए हम भुनेंगे। नारियल का बूरा भी अच्छे से भुन गया है, इसमें खुशबू आने लगी है। अब इसमें पानी मिलाएंगे। इसको लगातार हमें चलाते रहना है, नहीं तो इसमें लम्स आ जाएंगे। अब इसमें चीनी मिलाएंगे। चीनी आप टेस्ट के हिसाब से कम या ज्यादा कर सकते हैं। इसमें उबाला आने तक इसको हम लगातार चलाते रहेंगे। इसमें उबाला आ गया है। अब इसमें इलायची का पाउडर डालेंगे और ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको गाढ़ा होने तक हम पकने देंगे। ये अच्छे से गाढ़ा हो गया है, इसने घी भी छोड़ दिया है, ये देखिए।
अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको एक बॉल में निकाल लेंगे। ये हलवा मैंने बॉल में निकाल लिया है। अब इसको हम ड्राई फ्रूट से गार्निश करेंगे। मैंने बादाम लिया है, आप चाहें कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। ये बादाम से मैंने अच्छे से गार्निश कर लिया है। ये बहुत ही टेस्टी बना है। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिए। और अगर आपका कभी मीठा खाने का मन हो या घर में कोई गेस्ट आ जाए तो इस रेसिपी को आप 10 मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.